नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam tricky में, जहां पर आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के 380 विशेष शिक्षकों के पदों की। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पहले भी इसके बारे में अवगत कराया गया था कि 380 पद जो हैं विशेष शिक्षकों के वो उत्तराखंड राज्य में आने वाले हैं। क्या दोस्तों CTET भी मान्य किया जाएगा या वहां पर अदर State वाले भी फॉर्म भर सकेंगे? संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। और आज हम ये भी बात करेंगे कि उत्तराखंड के कितने जिले जहां पर वैकेंसीज आपको कितनी कितनी देखने को मिलेंगी, क्योंकि दोस्तों उत्तराखंड सरकार के द्वारा विशेष शिक्षकों के 380 पदों की सीधी भर्ती के लिए कार्यवाही जो है वो शुरू कर दी गई है। आशा है ऐसे सभी राज्यों में वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। अभी तो हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड राज्य की। अगर हम बात करें उत्तराखंड राज्य की तो यहाँ पर भैया आपको साफ-साफ दिया गया है और आप नोटिस देख सकते हैं 5 अप्रैल 2023 का नोटिस यहाँ पर सर्कुलर आपको देखने को मिल रहा है। निदेशक प्रारंभिक शिक्षा उत्तराखंड, जिला शिक्षा अधिकारी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सहायक अध्यापक प्राथमिक विशेष शिक्षक के नवसृजित पदों पर नियुक्ति की कार्यवाही किए जाने के संदर्भ में यहाँ पर जो कि आपको पहले भी बताया गया था, और बहुत बहुत धन्यवाद नासेब संगठन का, बहुत बहुत धन्यवाद माननीय रजनीश कुमार पांडे जी का दोस्तों, जिनकी वजह से ये जितनी भी वैकेंसी आ रही हैं ऑल ओवर इंडिया में, इस इनका मुख्य कारण वैकेंसी आने का नासेब संगठन और माननीय रजनीश कुमार पांडे जी ही हैं, क्योंकि इनकी अपार सफलता के बाद में, एक अच्छी सफलता के बाद में ये वैकेंसीज आपको देखने को मिलती हैं। बताया गया था भैया 3246 पदों में से 380 पद जो हैं वो विशेष शिक्षकों के आने वाले हैं, जिसमें से जिले आप देख सकते हैं पौड़ी में 60 पद, चमोली में 36 पद, रुद्रप्रयाग में आपके 12 पद, टिहरी में आपके 36 पद, उत्तरकाशी में आपके 24 पद, देहरादून में 24, हरिद्वार 24, नैनीताल 32, अल्मोड़ा 44, बागेश्वर 12, उसके बाद में चंपावत 16, पिथौरागढ़ 32 और उधम सिंह नगर में आपके 28, यानी कि टोटल 380 पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगी। यहां पर आप देख सकते हैं कि जो भी विशेष शिक्षक हैं उत्तराखंड में कार्यवाही प्रारंभिक अध्यापक यानी कि प्राथमिक अध्यापक के लिए नियुक्ति की जो कार्यवाही है उसको शुरू कर दिया गया है। हम बात कर लेते हैं क्या दूसरे राज्य वाले भी यहाँ पर फॉर्म भर सकेंगे और CTET यहाँ पर माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। ये दो चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं। वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, संपूर्ण जानकारी आपको एक एक चीज़ में पढ़ करके बताने वाला हूं। उपरोक्त आदेश जो है उसकी छाया प्रति आपको देखने को जो मिल रही है। इसके बाद हम सीधे चलते हैं आपके मेन मुद्दे की बात पर। जो भी डेट होगी वो आ जाएगी। अभी तिथि ना फॉर्म भरने की आई है और ना ही अंतिम तिथि आई है। ये केवल एक सैंपल प्रस्तुत किया गया है कि आपको ये ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि उत्तीर्ण हो, यानी कि आप किसी भी विश्वविद्यालय से आप को ग्रेजुएशन होना बहुत ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात है कि उत्तराखंड राज्य के ऐसे निवासी, यानी कि पात्रता यहाँ पर दिखाई जा रही है कि पात्रता किस हिसाब से दिखाई देखने को मिलेगी। यहाँ पर भारतीय पुनर्वास परिषद से मान्यता प्राप्त बीएड और डीएड, यानी कि दोनों, अगर आपने बीएड भी कर रखा है और डीएड भी कर रखा है तो यहाँ पर आप specialeducation से तो आप यहाँ पर मान्य हैं। पहली बात, आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष डिप्लोमा है तो वो भी आपके लिए सही है, कोई दिक्कत नहीं है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निरूपित मार्गदर्शी मार्गदर्शी सिद्धांतों के अधीन राज्य सरकार, केंद्र सरकार द्वारा आयोजित अध्यापक पात्रता परीक्षा, यानी कि केंद्र सरकार की CTET और राज्य सरकार का यानी कि उत्तराखंड का जो टेट है, उसमें से अगर आप कुछ भी पास हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। पहली बात तो क्लियर हो गई। क्या दूसरे राज्य वाले भी फॉर्म भर पाएंगे, इसके बारे में भी अभी बात करूंगा। मूल अंक प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर ही नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाएगा, यानी कि अगर आप राज्य का टेट पास हैं, शिक्षक पात्रता परीक्षा या केंद्र की शिक्षक पात्रता परीक्षा पास हैं, तो भैया आपको यहाँ पर नियुक्ति मिलेगी, पहली बात। इसके बाद में इस प्रकार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के शिक्षण हेतु नियुक्त होने वाले सहायक अध्यापक प्राथमिक शिक्षक की नियुक्ति के उपरांत में एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा में छः महीने का जो है सेतु पाठ्यक्रम यानी कि ब्रिज कोर्स आपको करा दिया जाएगा और यहाँ पर आप शिक्षक बन जाएंगे। बहुत ही ज़रूरी, सबसे ज़रूरी जो ये घा पॉइंट है, यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है। उत्तराखंड शासन कार्मिक एवं सतर्कता अनुभाग के कार्यालय, ज्ञापन संख्या जो भी आपकी है, इसके बाद में हम सीधे यहाँ पर आते हैं। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के अंतर्गत लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह गा की सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु तो आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होंगे। देखिए कौन से कौन कौन से अभ्यर्थी पात्र होंगे, जिसने अपनी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट तथा इसके समकक्ष की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से प्राप्त की होगी। यानी कि यदि आपने उत्तराखंड से अपना टेंथ का, अपना ट्वेल्थ का अगर आपने टेंथ और ट्वेल्थ उत्तराखंड से आपने किया है, उत्तराखंड राज्य से किया है, उत्तराखंड में मान्यता प्राप्त संस्थानों से अगर आपने किया है तो ही आप पात्र होंगे। यहाँ पर आप मैं फिर से दिखाई दे रहा हूँ, वही अभ्यर्थी पात्र होंगे जो अपनी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट एवं इसके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से प्राप्त की होगी। हाई स्कूल और इंटर आपको उत्तराखंड से अगर आपने किया है तो ही आप यहाँ पर पात्र होंगे। आपने डीएड और बीएड कहीं से भी किया हो उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन हाई स्कूल और इंटर आपका उत्तराखंड राज्य से होना चाहिए तो भैया आप यहाँ पर एलिजिबल हो। यानी कि सीधा सीधा कहने का मतलब है कि बाहरी राज्य का कोई भी बच्चा जिसने अपने राज्य से हाई स्कूल और इंटर किया है यहाँ पर पात्र नहीं माना जाएगा। सीधी सीधी बात है। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं जो भी आयु होनी चाहिए एज की अगर हम बात कर लें तो एज के लिए देखिए यहाँ पर दिया गया है अभ्यर्थी की आयु 1 जनवरी 2023 को 21 वर्ष और कम से कम 21 वर्ष और सबसे ज़्यादा 42 वर्ष, यानी कि 21 वर्ष का अगर अभ्यर्थी है तो भैया फॉर्म भर सकता है और, और 42 वर्ष और 1 जनवरी 2023 से इसको काउंट किया जाएगा, ठीक है। और जो भी छूट है वो भी दी जाएगी, ओबीसी एससी एसटी जिसको भी छूट देनी है दी जाएगी। जो अभ्यर्थी विज्ञापन की शर्तों के अनुसार पात्र नहीं होंगे उनका जो अभ्यर्थन है वो निरस्त कर दिया जाएगा और नियुक्ति के लिए कोई भी दावा वो नहीं कर सकते। तो अब आप समझ गए भैया, CTET तो मान्य किया गया है, लेकिन अगर आपने टेंथ और ट्वेल्थ उत्तराखंड से किया है तो ही आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो, इस 380 वैकेंसी में फॉर्म भर सकते हो। अगर आप दूसरे राज्य से हैं तो आप लगभग में अब ना मानिए क्योंकि आपने किया ही नहीं है, तो ये मान के चलिए कि आप फॉर्म नहीं भर सकते। इसके बाद में जो भी आवेदन है और जो भी ये आपका सैंपल दिया गया है अभी, इसके लिए जो भी डेट आएगी वो आपको बता दी जाएगी। जो भी डेट आएगी ये आप रेट, ये रेट लगा दी गई कि कितने कितने अभ्यर्थी, और यहाँ पर परीक्षा के बारे में भी दिया गया है कि हाई स्कूल का आपका अंक प्रतिशत कितना जुड़ेगा, इंटर का कितना जुड़ेगा, किस प्रकार से गुणांक बनेगा, ये भी बताया गया है। स्नातक का और ये आपका बीएड और डीएड का, और इसके बाद में 1 से 5 का, यदि आपने उत्तराखंड टेट दिया है तो उसका और CTET दिया है तो उसका, तो ये यहाँ पर जुड़ेगा। और इसके बाद में देख लीजिए सैंपल यहाँ पर भी दिया गया है कि किस प्रकार से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने के लिए ये आपको फॉर्म दिया, अभी ये सैंपल है, जब डेट आएगी आवेदन की और जो लास्ट डेट होगी आपको बताया जाएगा, और कैसे आपको फॉर्म भरना है, कहाँ पर जमा करना है, संपूर्ण जानकारी आपको आपके चैनल Exam Tricky पर दे दी जाएगी। जो भी उत्तराखंड से हैं भैया, आप सभी को बहुत बहुत बधाई, आपके राज्य में वैकेंसी आई और आप लोग यहाँ पर ज़रूर अपनी वैकेंसी हाथ में लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर भैया बहुत कम स्टूडेंट हैं, बहुत कम छात्र छात्राएं उत्तराखंड से हैं। तो दोस्तों सभी अभ्यर्थियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसे ही फॉर्म आएगा, डेट क्या होगी, लास्ट डेट क्या होगी, क्या-क्या आपको भरना है, फॉर्म कहाँ जमा करना है, कैसे जमा करना है, संपूर्ण जानकारी आपको दे दी जाएगी। अभी जो चीज़ें थी कि कौन भर सकता है, कैसे भर सकता है, ये चीज़ें आपको बता दी गई हैं। तो दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। बने रहिएगा आपके अपने चैनल Exam Tricky पर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, सभी मित्रों तक एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।